हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शांति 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 ओम। सभी योगी साधक भाई बहनों को मैं प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ, वंदन करता हूँ। हमारे आदरणीय गुजरात योगा बोर्ड को विशेष रूप से आगे बढ़ा रहे हैं, संचालित कर रहे हैं, जिन्होंने स्थापना से लेकर के आज पर्यंत पूरी संकल्प पूर्वक आगे बढ़ाया हमारे आदरणीय भाई शीशपाल जी, जो अथक तप और पुरुषार्थ करते हुए संपूर्ण गुजरात को योगमय बनाने के लिए निरंतरता के साथ प्रयास और पुरुषार्थ कर रहे हैं, उनके पुरुषार्थ को नमन वंदन प्रणाम करते हुए आइए हम प्रतिदिन योग विद्या को जाने हैं, सीखे हैं और योग विद्या के जानने और सीखने के बाद आज हम विशेष रूप से यज्ञ विद्या को भी हम इसके साथ सम्मिलित करके और विशेष कैसे लाभ उठा सकते हैं उस विषय में आपके साथ कुछ चर्चा करेंगे और कुछ विशेष मुख्य और महत्वपूर्ण जो बातें हैं वो रखने का प्रयास करेंगे। और आज विशेष करके कोरोना काल में भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व में एक कहर मचा हुआ है। बहुत लोग भयभीत हैं, बहुत लोगों ने अपनी जान तक गंवा दी।
आखिर हम अपने आप को कैसे सुरक्षित कर सकते हैं, अपने आप को कैसे बचा सकते हैं? केवल मास्क लगाना, दो गज की दूरी, यही चीजें यदि पर्याप्त होती तो शायद इतने बड़े-बड़े लॉकडाउन और इतनी सारी चीजें करने पर हमें कुछ परिणाम मिलता, लेकिन वो चीजें पर्याप्त नहीं है। उस चीज से ये नहीं रुकेगा या नहीं रुक रहा है, हम देख पा रहे हैं। तो हम क्या करें? अपने इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रोंग करें। हम क्या करें? अपने वायुमंडल से लेकर के, अपने घर से लेकर के सब चीजों को सैनिटाइज करें। तो आखिर ये सब कार्य कैसे सिद्ध हो? तो इसके लिए आज आप सब लोगों के बीच में यज्ञ, जो हमारे ऋषियों के द्वारा प्रदत्त प्राचीनतम विद्या, उस विद्या के बारे में कुछ आपको बताना चाहूँगा। देखिए, सुश्रुत संहिता के अंदर, चरक संहिता के अंदर और अलग-अलग कई सारे ऐसे हमारे आयुर्वेद के ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों में अलग-अलग प्रकार की बीमारियां, अलग-अलग प्रकार की जो समस्याएं, अलग-अलग प्रकार के जो रोग और उपद्रव होते हैं, तो उनको कंट्रोल करने के लिए, उनको समाप्त करने के लिए, उनसे उभरने के लिए अलग-अलग उपाय बताए और उसमें तीन चिकित्सा पद्धतियां बताई। एक होती है मानुषी चिकित्सा, दूसरी होती है देवीय चिकित्सा और एक होती है आसुरी चिकित्सा। तीन प्रकार की चिकित्साएं इन उपद्रवों से निपटने के लिए हमें बताया। उसमें एक होती है मानुषी चिकित्सा, जो हम आसव, अरिष्ट, वटी से लेकर के अलग-अलग प्रकार की औषधि आदियों का सेवन करते हैं जो मनुष्यों के द्वारा बनाई गई। और दूसरी जो विशेष चिकित्सा है वह है देवीय चिकित्सा, जो यज्ञ, हवन, अग्निहोत्र को कहते हैं। और आयुर्वेद ग्रंथों में कहा कि जिन रोगों का कोई उपचार नहीं है, जो अकंट्रोल अवस्था में है, कहा यदि क्षितायुर यदि वा परे तो यदि मृत्युर अंतिकम नित एव तमा हरामी अस्पार्शमेनम सत सारदाय। मृत्यु के करीब जा चुका है, जिनकी आयु क्षीण हो चुकी है, जिनके अब जीने की कोई आशा नहीं बची है, उसको भी मैं यज्ञ तमाहरामी सत सारदाय, वह उस स्थिति से भी उसको बाहर ला करके सौ शरद ऋतु मानी सौ साल तक की उसको स्वस्थ आयु प्रदान करता। इस प्रकार वेद के उद्घोष और हमने प्रैक्टिकली भी देखा है कि यज्ञ करने पर, हवन करने पर, देवीय चिकित्सा को अपनाने पर cancer, heart disease, paralysis, Parkinson से लेकर के एमएनडी, मस्कुलर डिस्ट्रोफी जिसको आज लाइलाज बीमारी कही जाती है, उसमें भी हमने अद्भुत रिजल्ट देखे हैं। और आज जिस कोरोना काल में हम जूझ रहे हैं, प्राचीन काल में इस प्रकार के जो उपद्रव होते हैं उसको जनपद ध्वंसोध्याय करके एक पूरा वर्णन बताया है। इस प्रकार की बीमारियां जो पूरे जनपद के जनपद उखाड़ देती है, लाशों की बाहर लगा देती है, ऐसी जो बीमारियां होती हैं उन बीमारियों को ठीक करने के लिए, उन बीमारियों को दूर करने के लिए आयुर्वेद आदि ग्रंथों में विशेष करके जो अलग-अलग उपाय और उपचार बताए हैं, उसमें से इस प्रकार की जो भयावह बीमारी है बहुत व्यापक रूप से जो बढ़ती है और बैक्टीरिया, वायरस या फंगस, जिसको हम कहते हैं माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण के कारण होने वाली बैक्टीरिया, वायरस या फंगस जन्य जो बीमारियां होती है, उन बीमारियों को दूर करने के लिए यज्ञ एक अमोघ साधन के रूप में वहां पे बताया है। और हमने एक विषघ्न धूप करके एक हवन सामग्री बनाई है। इस विषघ्न धूप हवन सामग्री में विशेष रूप से जो वायु प्रदूषण, ये भी उसी अध्याय का एक नुस्खा है आयुर्वेद के अंदर। जिस समय वायु इतनी प्रदूषित हो जाती है कि धूमे अनिले वा विष संप्रयुक्ते खगा समार्ता प्रपंति भूमौ कास प्रतिश्याय शिरोरुजश्च भवन्ति तीव्राः न यमा यमाश्च। कहने का अभिप्राय है धूम और वायु से, वायु में धूम बढ़ गया या फिर वो विषाक्त हो गया, जिसके कारण से वायु में जो पंछी उड़ रहे हैं वो थक जाते हैं, नीचे गिर पड़ते हैं। लोगों को गले में खराश, गले में जलन, नासिका में जलन और जुकाम, नजला, और जो भी हम आज देखते हैं शहरों के अंदर वायु प्रदूषण हो जाता है, अधिक मात्रा में प्रदूषण बढ़ जाता है, उस समय लोग बहुत भारी मात्रा में बुरी तरह उससे प्रभावित होते हैं और ये सारी कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है कि हम श्वास लेते हैं, एनर्जी नहीं आती है, हमारे ब्लड के अंदर हेवी पार्टिकल्स मिल जाते हैं, गठिया आदि फिर रोग होने लग जाते हैं, स्ट्रेस, तनाव, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है और गले में खराश, गले में जलन, नासिका में जलन, जुकाम हो जाना, ये सारे कॉम्प्लिकेशन क्या है, वायु प्रदूषण जब बढ़ जाता है। और ऐसा जो हो गया है उस समय क्या करें, तो उस समय का उपाय उन्होंने बताया विषघ्न धूप करके सुश्रुत संहिता के अंदर विशेष करके तीन सोलह सत्रह में कल्प स्थान के अंदर ये नुस्खा बताया और उसमें लाक्षा, हरिद्रा, हरितकी, हरड़, मोथा, निर्गुंडी, इलायची, तेजपत्र, तगर, पुष्कर मूल आदि कुछ ऐसी औषधियां बताई। उन औषधियों का सम्मिश्रण करके उसको अंगारों के ऊपर भी डालना और उससे को जलाना अर्थात हवन करना, मंत्रोच्चार पूर्वक ये उपचार बताया। जब वायु प्रदूषित हो जाने के बाद जब होता है। ऐसे ही और दूसरे नुस्खे हैं जो माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण बढ़ गया है, जिसे आज वर्तमान में कोरोना वायरस, तो इस समय हम क्या करें, तो उसके लिए भी आयुर्वेद आदि ग्रंथों में बहुत सारे प्रकार के अलग-अलग शास्त्रों में अलग-अलग नुस्खे बताए। और ये यज्ञ योग आयुर्वेद चिकित्सा पुस्तक में हमने इसका संकलन करते हुए करीब पंद्रह आयुर्वेद ग्रंथों के अंदर यज्ञ चिकित्सा और धूम्र चिकित्सा के विषय में जो गहन और व्यवहारिक नुस्खे जो बताए हैं उन सब का हमने इसमें सम्मिश्रण करके ये उपलब्ध कराया है। उसमें रोगानुसार योग, रोगानुसार आयुर्वेद और रोगानुसार यज्ञ, ये तीनों ही चीजें इस पुस्तक के अंदर आपको सरल सहज रूप में प्राप्त हैं। तो इसको भी आप, अ, ऑनलाइन पतंजलि योगपीठ से आप मंगा करके और इसका प्रयोग ले सकते हैं। और कुछ चीजें जो कोरोना काल में महत्वपूर्ण है वो मैं आपके सामने आज लेकर के आया हूं। ये कई सारे द्रव्य मेरे सामने रखे हुए हैं। इसमें हमें इस माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण से बचने के लिए, जैसे मैंने कहा वायु प्रदूषण से बचने के लिए विषघ्न धूप है, ऐसे ही हमने इसका माइक्रोबायोलॉजिकल एक्टिविटी भी पूरी देखी हुई है। और आपको जानकर के हर्ष होगा कि P R I Patanjali research institute में इसके ऊपर गहन अनुसंधान हम कर चुके हैं और कर रहे हैं। और उसमें विषघ्न धूप करके यह जो हवन सामग्री है, इस हवन सामग्री से हवन करने पर बैक्टीरिया, वायरस, फंगस आदि दूर होते हैं, नष्ट होते हैं। और कुछ ऐसे विशेष अलग-अलग द्रव्यों को लेकर के भी हमने उसके ऊपर भी रिसर्च की, तो वो द्रव्य मैंने आपके सामने आज यहाँ पे रखा है। देखिए, सबसे पहला है गाय का घी। ये मेरे पास रखा हुआ है, ये गाय का घी है। गाय का घी को ऐसे गर्म कर दो, ये पिघल जाएगा। इस गाय के घी को एक तो हवन करना और दूसरा हवन करने के पश्चात अंगारों के ऊपर गाय के घी को ऐसे डालिए और उससे जो धूम्र उठता है उस धूम्र को हमने एनालाइज किया और हमने देखा तो उसके अंदर कई सारे मल्टीपल कंपोनेंट्स होते हैं जो माइक्रोबायोलॉजिकल विशेष कैपेसिटी रखते हैं। और उसकी हमने परीक्षण लगा करके देखा, प्रयोग करके देखा। स्किन से संबंधित बैक्टीरिया, आंतों से संबंधित बैक्टीरिया, फेफड़ों से संबंधित बैक्टीरिया, उसमें भी जो निमोनिया के बैक्टीरिया सबसे हेवी होते हैं, टीबी के बैक्टीरिया सबसे हेवी होते हैं, उसको भी हमने देखा। इस प्रकार के कई सारे बैक्टीरिया और अलग-अलग फंगस आदि के ऊपर हमने इसका गाय के घी का धुआँ करके दिया और बिल्कुल ही थोड़ी ही देर में किल हो गया, खत्म। एक तो गाय के घी का धुआँ करें। इस कोरोना काल में आप बचना चाहते हो, पहले अपने घर के अंदर अंगारे तैयार करके हवन करिए। हवन के बाद अंगारे तैयार हो जाएँगे, उन अंगारों के ऊपर गाय का घी डाल करके और घर और सारी जगहों को आप उस धूम्र से भर दे। पूरा का पूरा आपका एक एक वस्तु, वायु, सब कुछ सैनिटाइज हो जाएगा। एक तो गाय का घी, ये आपको बताया। दूसरा सरसों, ये मेरे पास सरसों रखा हुआ है, ये पीली सरसों है, एक काली सरसों होती है, राई जिसको बोलते हैं। तो इसको भी हम विशेष रूप से जो हम हवन करते हैं उसमें आहुति के रूप में भी ये सरसों डालें। हवन हो गया, उसके पश्चात अंगारों के ऊपर सरसों के दाने डालें। ये नहीं है तो हमारे घर में कच्ची घानी का सरसों का तेल होता है, उसको भी आप डाल सकते हैं। और उसको डालने के बाद उससे उठने वाला जो धुआँ है, उस धुएँ को पूरे घर के अंदर चारों ओर सब जगह पे फैलने दीजिए। और उस धुएँ से सभी प्रकार के माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, चाहे फंगस हो, बिल्कुल किल हो जाता है थोड़ी ही देर में। ऐसे ही नहीं कि लंबा समय चाहिए, थोड़ी ही देर में, और कई दिन तक उसका असर हमने देखा है। तो ये सरसों को भी आप इस प्रकार से प्रयोग कर सकते हैं। और ये सब घरों में ये सरल चीजें हैं। गाय का घी अभी वर्तमान में आपको कहीं लेने नहीं जाना पड़ेगा, अपने घर के अंदर होता है। सरसों को आपको कहीं लेने नहीं जाना पड़ेगा, अपने घर के अंदर होता है। इसी प्रकार से एक नारियल, नारियल का ये गोले हैं, इसको कूट दिया या मिक्सी में डाल करके पाउडर कर दिया, एक बुरादा तैयार आता है, उसका प्रयोग नहीं करेंगे। उसके अंदर उतना जितना तेल हमें चाहिए वो तेल नहीं होता। गोला लीजिए, इसकी चिप्स काट करके आप अंगारों के ऊपर डाल दीजिए और अग्नि में भी जलाइए, आहुति देते हैं उसमें सामग्री में मिला सकते हैं। अन्यथा इसको थोड़ा सा मिक्सी में घुमा करके लुगदी सा बना दिया और उसको अंगारों के ऊपर गाय के घी के साथ या खाली इसे ही डाल दीजिए, खाली नारियल।
और उससे जो धुआँ उठता है वो धुआँ सभी प्रकार के बैक्टीरिया, वायरस, फंगस को दूर करने में सक्षम है। खाली अकेला नारियल, खाली अकेला सरसों, खाली अकेला घी सक्षम है। इसमें से जो आपको मिल जाए। और ऐसे ही सबसे जबरदस्त लाभ देने वाला काले तिल, काले तिल को कूट दिया, कूट करके लुगदी सा बन गया। उसको आप हवन सामग्री के अंदर तो आप सीधा सीधा तेल में तिल मिला करके आप हवन कर सकते हैं, और बाद में आप इसको विशेष रूप से कूट करके और अंगारों के ऊपर डालिए और उसका धुआँ होने दीजिए। और उस धुएँ में रहने से कई सारे प्रकार के रोग तो शांत होते ही है, दूर होते ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण से भी हम बचते हैं। और ऐसे ही सबसे जबरदस्त जो प्रभाव देने वाले हैं, माइक्रोबायोलॉजिकल एक्टिविटी देने वाले ये द्रव्य रखे हुए। ऐसे ही ये वच, इसको गुड़ वच बोलते हैं, गुड़ वच, घुड़ वच बोलते हैं। ये वच को आप अग्नि में आहुति में भी दे तो ये सुगंधित भी होता है, उन्माद, पागलपन, स्ट्रेस, तनाव, चिड़चिड़ापन उनको भी दूर करने वाला होता है, साइनस की प्रॉब्लम को दूर करने वाला होता है, और भी कई सारे इसके लाभ है वच के। और इसको जब अंगारों के ऊपर डालते हैं और इसका जो धुनी होती है, धूम्र होता है वच का, वो भी जबरदस्त रूप से माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण को दूर करने वाला धुआँ होता है वच। ये भी वच का भी हमने पतंजलि योगपीठ से ये पूरा पैकेट ही अलग से बनाया हुआ है, प्योर वच और कुछ नहीं, प्योर वच का भी, तो इसको भी आप ले सकते हैं। और एक कूड़ा छाल, जिसको कुटज भी बोलते हैं, ये उसकी छाल होती है, उसकी छाल को एक कड़वा होता है, बहुत तेज कड़वा होता है, जैसे चिरायता आदि हम देखते हैं। इसको जलाने पर भी विशेष रूप से माइक्रोबायोलॉजिकल इसमें एक्टिविटी प्राप्त हो इसके धूम्र से। तो ये चार पांच चीजें जो मैंने व्यवहारिक है, सब जगह पे उपलब्ध है, उसमें जैसे वच और कुटज थोड़ा सा उपलब्ध होने में आपको कोई पंसारी की दुकान पे जाना पड़ेगा, लेकिन काले तिल आपको किराना की दुकान पे मिल जाएगा, अपने घर में थोड़ा बहुत तो रहता ही है। नारियल घर में होता ही है, सरसों घर में छोंक आदि लगाते हैं, अपने घर में होता ही है। इसी प्रकार से गाय का घी अपने घर में होता ही है। तो इन चीजों का प्रयोग करें। और एक गूगल ये मेरे सामने रखा, ये गूगल इन धुनियों को करने के बाद देखिए, किसी को कोरोना हो भी गया, हो गया है, उसके बाद पहले आप यज्ञ कीजिए, यज्ञ में विशेष रूप से सरसों का प्रयोग कीजिए और बाद में अंगारों के ऊपर भी सरसों डालिए या सरसों का तेल डालिए, उसका गाढ़ा धुआँ करिए और उसमें भस्त्रिका, अनुलोम विलोम, भ्रामरी आदि थोड़ी देर कीजिए, पांच सात मिनट।
हल्के गाढ़े धुएँ में। उसके बाद आप गाय का घी डालिए, उसके गाढ़े धुएँ में पाँच मिनट के करीब आप इस प्रकार भस्त्रिका आदि लंबे गहरे श्वास की प्रक्रिया कीजिए और उसके बाद गूगल डालिए और गूगल की धुनी में फिर आप अनुलोम विलोम भस्त्रिका आदि प्राणायाम जो भी लंबे समय तक आप करना, लेकिन पांच पांच मिनट, पांच मिनट सरसों और पांच मिनट गाय के घी की धुनी और बाद में गूगल की। इस प्रकार करने पर जिनको कोरोना हो गया है, अब गंध भी नहीं आ रही है, सिर का भारीपन है, वो सारी चीजें केवल केवल हमने कई सारे लोगों को देखा केवल तीन दिन के अंदर, केवल तीन दिन के अंदर रिपोर्ट भी नेगेटिव, गंध भी आने लग जाती है और कॉम्प्लिकेशन भी समाप्त, सिर दर्द, भारीपन, ये वो बुखार, और बुखार भी जिसको बहुत ज्यादा आ जाता है कोरोना काल में, तो उसके लिए भी आयुर्वेद ग्रंथों के अंदर धूम्र चिकित्सा प्रकरण के अंदर विशेष करके कई सारे ऐसे ज्वर को दूर करने के उपाय बताए और इसको हमने कई सारे इस कोरोना काल में लोगों को दिया और उन्होंने जो प्रयोग किए उसमें वच, कूट, गुगुल, नीम पत्र, इनको कूट करके पाउडर बना दिया और शहद के साथ मिला करके हल्का सा गीला कर दिया और उसको अंगारों के ऊपर डालिए, अंगारों के ऊपर डालना है उसको, अंगारों के ऊपर डाल करके और उससे जो उठ रही धुनी है उसमें बैठिए, उसमें प्राणायाम कीजिए, उसमें योगाभ्यास कीजिए, आपका बुखार भी दूर हो जाएगा। तो ये कुछ जो कोरोना से हमें बचा सकती हैं ऐसी कुछ औषधियों के विषय में आपके सामने रखा। आप अपने घर के अंदर ये जरूर करें। पहले हवन कीजिए, जैसे आज मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि हमें हवन कैसे करना है। हल्की सी सरल सी जो विधि है उस विधि से हम हवन भी करेंगे और हवन के साथ साथ हम विशेष रूप से कोरोना से कैसे बच सकते हैं उस विषय में आपके सामने कुछ बताया। देखिए, हवन करने के लिए छोटी-छोटी संविधा, आपके पास कुंड नहीं है तो आप कोई प्लेट ले लीजिए, उसके ऊपर थोड़े से पत्थर, कंकड़ आदि या रेत रख दीजिए धोल करके। इस प्रकार नीचे छोटी-छोटी संविधा रख दी, उसके ऊपर मैंने थोड़ी सी रुई रखी है और उसके ऊपर गाय का घी डाल दिया है और फिर दो समिधाएं खड़ी रखी है, उसके ऊपर भी गाय का घी डाला हुआ है।
आज पूरी दुनिया में केवल वायु प्रदूषण से प्रतिवर्ष सत्तर लाख से अधिक लोग मौत के मुंह में समा जाते हैं। प्रकृति के साथ मनुष्य के ऊपर भी अब खतरे की घंटी बज चुकी है। विकास की दौड़ में हम प्रकृति का जतन करना भूल गए हैं। मनुष्य अन्न के बिना तीन महीने, पानी के बिना तीन सप्ताह जीवित रह सकता है, परंतु हवा के बिना दो मिनट भी नहीं। वही हवा जो जीवन देती है, आज जानलेवा हो गई है, जिसका समाधान है
यज्ञ एवं वृक्षारोपण। वेद का उद्घोष है, अयम यज्ञो भुवनस्य नाभिः।
यज्ञ पंचभूतात्मक देह से लेकर ब्रह्मांड तक में स्वास्थ्य एवं संतुलन को कायम करता है। वैज्ञानिक शोध दर्शाते हैं कि यज्ञाग्नि में उत्तम गुणवत्ता युक्त घृत जड़ी बूटियाँ एवं समिधा आदि की मंत्रोच्चारण पूर्वक आहुति देने पर वो द्रव्य अत्यंत सूक्ष्म व आरोग्य वर्धक होकर हमें स्वास्थ्य एवं दीर्घायुष्य प्रदान करता है।
यज्ञ भारतीय संस्कृति की मुकुट मणि है, प्रतीक है, मूल है। मानव जीवन के हर पहलू के साथ यज्ञ जुड़ा हुआ है, चाहे वह संस्कार हो, चाहे पूजा पाठ या फिर पर्व से लेकर हर शुभ अशुभ अवसरों में भी यज्ञ करने की सार्वभौमिक, वैज्ञानिक एवं पंथ निरपेक्ष पावनी परंपरा रही है।
आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएँ। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएँ एवं प्रकृति माँ के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा।